नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Mukesh take में। दोस्तों, आज मैं जिस टॉपिक को लेकर आया हूँ, उस टॉपिक से सभी सरकारी कर्मचारी प्लस पेंशनर्स प्लस उनके डिपेंडेंट्स को काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। यह उनको बताएगा कि किस तरीके से इस टॉपिक की वजह से वो काफ़ी सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। तो उस टॉपिक का नाम है CGHS, जिसका फुल फॉर्म होता है Central Government Health Scheme. Hindi में अगर मैं बताऊँ तो इसका मतलब है केंद्र सरकार की स्वास्थ्य योजनाएँ। दोस्तों, CGHS की शुरुआत 1954 में हुई थी और इसका लेटेस्ट वर्जन जो डिजिटली वेबसाइट इसकी लॉन्च हुई है वो हुई है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी 22, जिसको कि मिस्टर मनसुख मांडविया ने, उस समय के यूनियन हेल्थ मिनिस्टर थे, उन्होंने इसको इनाग्रेट किया। आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से गुजारिश रहेगी कि वीडियो पूरा देखें ताकि इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you. दोस्तों, CGHS क्या है? CGHS एक प्रकार के केंद्र सरकार के द्वारा शुरू की गई स्वास्थ्य योजना है और इसका फुल फॉर्म होता है Central Government Health Scheme, जो कि केंद्र सरकार के अधीन काम करने वाले या फिर पेंशन लेने वाले रिटायर्ड कर्मचारी होते हैं, उनको स्वास्थ्य संबंधित सुविधा प्रदान की जाती है, जो कि सीजीएचएस कार्ड भी उनको दिया जाता है। इसके अंतर्गत सरकार में काम करने वाले कर्मचारियों को इस हेल्थ कार्ड के माध्यम से निःशुल्क स्वास्थ्य संबंधी ट्रीटमेंट प्रदान किया जाता है। यदि भविष्य में उनको किसी प्रकार की कोई बीमारी होती है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो इस कार्ड के द्वारा उसको वो उपयोग कर सकते हैं और अपनी बीमारी का इलाज आसानी से करा सकते हैं। आज की डेट में लाखों कर्मचारी प्लस उनके आश्रित प्लस पेंशनर्स इस सुविधा का लाभ उठा रहे हैं। तो इस योजना से क्या लाभ है? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इस CGHS योजना से लाखों की संख्या में सरकारी कर्मचारियों को और उनके परिवारजनों को लाभ पहुंचाया जा रहा है। किसी भी सरकारी कर्मचारी जो CGHS योजना के अंतर्गत आता है, उनकी बीमारी का इलाज किया जाता है। उसके बाद बीमारी में होने वाले सभी प्रकार के डायग्नोस्टिक सेंटरों में यहाँ पर कैशलेस ट्रीटमेंट भी शामिल होती है। इसी प्रकार इस योजना के अंतर्गत गवर्नमेंट या प्राइवेट अस्पतालों में होने वाली मेडिकल जांच भी कराई जाती है। सरकारी अस्पताल और पॉलीक्लिनिक में एक्सपोर्ट कंसल्टेंट भी करते हैं। सरकारी कर्मचारी और उनके परिवारजनों को दवाइयाँ और ओपीडी का खर्चा भी इस योजना के अंतर्गत प्रदान किया जाता है। किसी भी सरकारी अथवा प्राइवेट हॉस्पिटल में इमरजेंसी में यदि मेडिकल ट्रीटमेंट हो रहा है तो उसमें सहायता प्रदान करने का कार्य भी होता है। तो दोस्तों, ये सारे लाभ इस योजना के अंतर्गत हो रहे हैं।
दोस्तों, इस योजना के अंतर्गत जो स्वास्थ्य सेवाएँ आती हैं वो इस प्रकार हैं। सीजीएचएस के अंतर्गत स्वास्थ्य सेवाएँ आती हैं जैसे एलोपैथिक, होम्योपैथिक और भारतीय प्रणाली द्वारा उपलब्ध कराई जाती हैं, जो आयुष विभाग के अंतर्गत आती हैं। चिकित्सा सुविधाएँ डिस्पेंसरियाँ ऑब्लिक पॉलीक्लिनिकों के माध्यम से उपलब्ध कराई जाती हैं और योजना को सुचारू रूप से चलाने के लिए डिस्पेंसरियों के प्रभाव प्रभारी के रूप में मुख्य चिकित्सा अधिकारी भी नियुक्त किए गए हैं। तो ये सारी सुविधाएँ इस योजना के अंतर्गत आती हैं।
दोस्तों, इस योजना के अंतर्गत कुछ और भी सुविधाएँ उपलब्ध हैं, वो इस प्रकार हैं। पहला, दवाइयाँ जारी करने सहित ओपीडी उपचार होता है। सेकंड, सरकारी अस्पतालों में विशेषज्ञ परामर्श भी मिलता है। थर्ड, सरकारी और पैनलबद्ध अस्पतालों में भर्ती भी कराया जाता है। चौथा, सरकारी और पैनलबद्ध नैदानिक केंद्रों में जांचें भी होती हैं। फिफ्थ, पेंशनर और अन्य अभिज्ञात लाभार्थियों को पैनलबद्ध अस्पतालों और नैदानिक केंद्रों में नकद रहित उपचार हेतु सुविधा प्राप्त होती है। छठा, आपात स्थिति के अंतर्गत निजी और मान्यता प्राप्त अस्पतालों में आपातकाल में उपचार हेतु व्यय की प्रतिपूर्ति होती है। सातवां, श्रवण सहायक यंत्र, कृत्रिम अंग इत्यादि की खरीद पर हुए व्यय की प्रतिपूर्ति की जाती है। आठवां, परिवार कल्याण एवं एमसीएच सेवाएँ भी इस योजना के अंतर्गत उपलब्ध करवाई जाती हैं। तो ये सारी उपलब्धताएँ इस योजना के अंतर्गत होती हैं। दोस्तों, जो लोग इस योजना के पात्र हैं या कह सकते हैं जो एलिजिबल हैं, वो इस प्रकार हैं। पहला, सीजीएचएस द्वारा कवर किए जाने वाले क्षेत्रों में रहने वाले केंद्रीय सरकार के सभी कर्मचारी और उनके आश्रित पारिवारिक सदस्य इसमें शामिल होते हैं। सेकंड, केंद्रीय सिविल अनुमानों से पेंशन प्राप्त करने वाले केंद्र सरकार के पेंशनर और उनके पात्र पारिवारिक सदस्य भी मौजूद होते हैं या उनके लिए भी एप्लीकेबल है। थर्ड, वर्तमान और पूर्व सांसदों के लिए भी लागू है। चौथा, पूर्व राज्यपाल और उपराज्यपाल भी इसमें आते हैं। पांचवा, स्वतंत्रता सेनानियों के लिए भी ये एप्लीकेबल है। छठा, पूर्व उपराष्ट्रपति के लिए है। सातवां, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के मौजूदा और पूर्व न्यायाधीश, उनके लिए भी यह लागू है। आठवां, दिल्ली में कतिपय स्वायत्तशासी संगठनों के कर्मचारी और पेंशनर, उनके लिए भी यह लागू होता है। नौवां, पीआईबी के साथ प्रत्यायित पत्रकार भी इसमें आते हैं। दसवां, केवल दिल्ली में दिल्ली पुलिस के कार्मिक इसके लिए एप्लीकेबल हैं। ग्यारहवां, रेलवे बोर्ड के कर्मचारी, उनके लिए भी यह स्कीम लागू होती है। बारहवां और अंतिम, केंद्र सरकार के ऐसे कर्मचारी जो केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम अब्लिक सांविधिक निकायों अब्लिक स्वायत्तशासी निकायों में समावेशित हो गए हैं तथा केंद्रीय सिविल अनुमानों से पेंशन प्राप्त कर रहे हैं, ये सभी लोग इस स्कीम के लिए पात्र हैं या फिर हम कह सकते हैं इस योजना के लिए एप्लीकेबल होते हैं।
दोस्तों, जो वार्ड पात्रता है, मतलब जो वार्ड इंटाइटलमेंट है, वो इस प्रकार है। पहला, जिसकी बेसिक पे छत्तीस हज़ार पाँच सौ है as per seven C P C, उनको मिलेगा जनरल कैटेगरी का वार्ड। उसके बाद सेकंड है, जिसकी बेसिक पे छत्तीस हज़ार पाँच सौ एक से पचास हज़ार पाँच सौ तक है, उनको मिलेगा सेमी प्राइवेट वार्ड। उसके बाद तीसरा, जिसकी बेसिक पे पचास हज़ार पाँच सौ से ऊपर है, उनको मिलेगा फुली प्राइवेट वार्ड। दोस्तों, अब बात आती है कि हम इस कार्ड को अप्लाई कैसे करें। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि यदि कोई सरकारी कर्मचारी इस योजना से नहीं जुड़ा है और सीजीएचएस कार्ड बनवाना चाहता है, उसको सिंपली क्या करना है, उसकी सब सबसे पहले उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। उसके बाद उसके सामने एक होम पेज खुलकर आएगा, उसमें ऊपर की तरफ लिखा रहेगा अप्लाई प्लास्टिक कार्ड, उसमें उसको क्लिक कर देना है। उसके बाद वहाँ पर आपसे मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड भरने का विकल्प दिखाई देगा, जो भली भांति उसको भरते हैं और इसके बाद उसे जनरेट ओटीपी का विकल्प होगा जिस पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा जिससे आपको स्क्रीन पर खाली बॉक्स दर्ज कर रहा होगा और वेरीफाई बटन दबाकर क्लिक कर देंगे और उसके सामने आपके एक विकल्प आएगा अप्लाई here. उसके बाद आपको उसमें अप्लाई करना है और क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर एक फॉर्म खुलकर सामने आएगा जिसकी डिटेल्स इस प्रकार हैं। पहला, उसमें लिखा रहेगा card type, IC number, date of birth, sex, department, designation, status, pay scale, present day sorry present pay, last pay, ward entitlement, phone number, address, email, pin number. ये सारी जानकारियाँ आपको देनी है। उसके बाद आपको नीचे दिए गए कैप्चा कोड को दर्ज करके सेव एंड प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आपके सामने एक एक्नॉलेजमेंट नंबर सेव होगा जिसे आपको ठीक प्रकार से नोट कर लेना होगा और आपको उसके बाद ओके बटन पर क्लिक करना होगा। इस तरह से आप आसानी से C G H S C G H S card के लिए अप्लाई कर सकते हैं और कुछ दिनों के बाद यह कार्ड बनकर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, यह था ऑनलाइन कार्ड अप्लाई करने का तरीका। दोस्तों, इस कार्ड को बनवाने के लिए जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है वो इस प्रकार हैं। पहला है डोमिसाइल सर्टिफिकेट, सेकंड संतान का बर्थ सर्टिफिकेट, थर्ड यदि संतान 25 साल की उम्र पूरा कर चुका है या चुकी है तो और विकलांग है या विकलांगता प्रमाण पत्र है तो उसकी रिक्वायरमेंट भी होती है। उसके बाद फोर्थ है government employee and family passport size photo. उसके बाद फिफ्थ है PPO and last salary ब्यौरा। तो ये सारी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट भी आपको पड़ सकती है जब आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे।
क्लेम करने की प्रक्रिया। देश भर की सीजीएचएस सूचीबद्ध अस्पतालों में कैशलेस इलाज प्राप्त किया जा सकता है। ये अस्पताल आपातकाल के समय किसी सीजीएचएस लाभार्थी को प्रवेश देने से इनकार नहीं कर सकते हैं। इन पैनलबद्ध अस्पतालों में प्रदान किए गए उपचार में सीजीएचएस पैकेज दरों के अनुसार पूर्व संचालन जांच, दो पूर्व संचालन परामर्श, दो पोस्ट ऑपरेटिव परामर्श, कमरे की फीस, दवाएं, प्रत्यारोपण की लागत आदि शामिल होती हैं। गैर सूचीबद्ध अस्पतालों और डायग्नोसिस सेंटर में किए गए उपचार के लिए रीइंबर्समेंट की जा सकती है। दवा अस्पताल से छुट्टी की तारीख से अधिकतम छः महीने के भीतर कर्मचारी के संबंधित विभाग और सीजीएचएस वेलनेस सेंटर के सीएमओ को पेश करनी होगी। रिइंबर्समेंट क्लेम करने के लिए लाभार्थी को जरूरी दस्तावेज और प्रमाण प्रस्तुत करने होंगे, जिसमें policy certificate copy, discharge summary, medical bill और रसीदें, एम्बुलेंस बिल आदि शामिल होते हैं। इन डॉक्यूमेंट्स को जमा करने के बाद वेलनेस सेंटर विवरणों को सत्यापित करेगा और रीइंबर्समेंट प्रदान करेगा। क्लेम नंबर की सहायता से सीजीएचएस कंप्यूटर मॉड्यूल में दावे की स्थिति देखी जा सकती है। तो दोस्तों, इस प्रकार हम किसी भी आ, आ, क्लेम को रीइंबर्स कर सकते हैं। इस योजना से जुड़ने वाले शहर इस प्रकार हैं: अगरतला, आगरा, अहमदाबाद, अजमेर, अलीगढ़, प्रयागराज, अम्बाला, अमृतसर, बागपत, बेंगलोर, बरेली, बहरामपुर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, छपरा, कटक, दरभंगा, धनबाद, देहरादून, दिल्ली, फरीदाबाद, गाज़ियाबाद, नोएडा, इंदिरापुरम, साहिबाबाद, डिब्रूगढ़, गांधीनगर, गैंगटॉक, गया, गोरखपुर, गुवाहाटी, गुंटूर, ग्वालियर, हैदराबाद, इम्फाल, इंदौर, जबलपुर, जयपुर, जालंधर, जम्मू, जोधपुर, कन्नूर, कोहिमा, कोलकाता, कोची, कोझिकोड, लखनऊ, मेरठ, मुरादाबाद, मुंबई, मुजफ्फरपुर, नागपुर, नेल्लोर, पणजी, पटना, पुडुचेरी, पुणे, रायपुर, रांची, राजामुंद्री, सहारनपुर, शिलोंग, शिमला, सिलचर, सिलीगुड़ी, सोनीपत, श्रीनगर, तिरुवनंतपुरम, वाराणसी, तिरुनेलवेली, बड़ौदा, विजयवाड़ा और विशाखापट्टनम। ये टोटल 75 शहर हैं जिसके अंतर्गत ये वेलनेस सेंटर चल रहे हैं।
तो दोस्तों, यह वीडियो हमारा यहीं समाप्त होता है और इसी के साथ मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगा कि अगर किसी को कोई डाउट होता है, अगर कोई किसी की क्वेरी होती है तो ज़रूर आप प्लीज़ कमेंट में मुझे बताएं। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपके क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए। और इसके साथ ही आप मुझे ये भी बताएं कि किस टॉपिक पर वीडियो बनाना है ताकि वो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हो। Thank you.